Hello everyone, this is Divyansh from Resonance और हमारा चैप्टर चल रहा था रेस्पिरेशन। इसका पार्ट थ्री लेकर आया हूं मैं। CLASS 7 का ये चैप्टर है और इसमें हमने रेस्पिरेशन इन एनिमल्स तक डिस्कस कर लिया था। आज हमें ह्यूमंस की बात करनी है, तो Human Respiratory tract से हम चालू करेंगे। स्टार्ट करते हैं। First is human respiratory tract. Tract मतलब क्या होता है? ट्रैक्ट मतलब होता है एक पाथ जिससे होकर कोई भी चीज निकलेगी। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट था यानी हमारी एलिमेंट्री कैनाल थी जिससे होकर फूड निकल रहा था, तो इट इज रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जिससे होकर क्या निकलेगी? एयर निकलेगी। अब पाथ में बेसिकली मैं बता देता हूं कि कहां कहां से होकर, सबसे पहले कहां से कहां एयर जाती है। तो नॉस्ट्रिल से एयर एंटर होती है, नाक इंटरनल, ये हमारे एक्सटर्नल नेयर्स यानी कि नॉस्ट्रिल्स, इनसे एयर हमारे अंदर एंटर होती है। Then nasal passage nasal cavity में जाती है, ठीक है। उसके बाद फेरिंग्स में जाती है। कॉमन पैसेज था फूड का और एयर का। उसके बाद कहां जाएगी? लेरिंग्स में जाएगी। लेरिंग्स में गई, लेरिंग्स को वॉइस बॉक्स भी बोलते हैं। देन ट्रेकिया, ट्रेकिया यानी कि हमारा विंड पाइप। विंड पाइप ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है ये क्या होता है? ट्रेकिया होता है, इसमें जाएगी। देन ट्रेकिया से ब्रोंकाई, अगर सिंगल को बोलेंगे तो ब्रोंकस और दोनों को एक साथ बोलेंगे तो ब्रोंकाई। ब्रोंकाई से ब्रोंकियोल्स, ब्रोंकाई की ब्रांचेस होती है उन्हें ब्रोंकियोल्स बोलते हैं। Finally this sac like balloon like structure that is alveoli. तो ये नेजल, तो ये हमारा क्या था? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट था। अब बात कर लेते हैं इसके बारे में डिटेल में। तो सबसे पहले एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स, जो हमारी ओपनिंग है जिससे एयर हमारे अंदर जाएगी, that is called external nostrils. These opening are called external nostrils. It opens into nasal cavity. अब ये कहाँ ओपन होते हैं? नेजल कैविटी में ओपन होते हैं। तो नेजल कैविटी की अगर बात करें तो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से एयर जो हमारे कैविटी में जाएगी, that cavity is called nasal cavity. This cavity is separated from oral cavity. Oral cavity जिससे हमारा फूड जाता है और नेजल कैविटी जिससे हमारी एयर जाती है, दोनों क्या होते हैं? सेपरेट रहते हैं। किस चीज से सेपरेट रहते हैं? न्यूट्रिशन चैप्टर में हमने पढ़ा था, हार्ड पैलेट से, बोन का बना हुआ होता है, तो that is hard and bony palate. Palate से सेपरेट रहते हैं। नेजल कैविटी में जाने के बाद एयर का क्या होता है? It becomes warm and it moisten, मतलब उसमें नमी आ जाती है और वो गर्माहट आ जाती है, गर्म हो जाती है। देन स्टरलाइज मतलब प्यूरिफाई हो जाती है एयर। प्यूरिफाई कैसे होगी देख लेंगे। स्टरलाइजेशन का मतलब प्यूरिफाई हो जाती है। It contains hair and mucus which entrap the dust particles. Hair और म्यूकस इसमें प्रेजेंट होता है। नेजल चेंबर में हमारे हेयर्स होते हैं, भाई नाक में बाल होते हैं ना, दैट इज हेयर्स, है ना। और म्यूकस प्रेजेंट होता है, उसकी वजह से क्या होता है कि डस्ट पार्टिकल्स जो आते हैं ना, एयर हम इनहेल कर रहे हैं तो साथ साथ है ना डस्ट पार्टिकल्स भी इनहेल करते हैं, तो उन डस्ट पार्टिकल्स को अंदर जाने से रोकने का काम, उन्हें एंट्रैप करने का काम कौन करता है? These hairs and mucus. Now internal nares. Internal nares कुछ भी नहीं है। नेजल कैविटी जब हमारी खत्म होती है तो नेजल कैविटी खत्म होने के बाद नेजल कैविटी से फेरिंग्स में एयर जाती है। तो नेजल कैविटी खत्म होने के बाद जो ओपनिंग है जो एयर को फेरिंग्स तक लेकर जा रही है, दैट इज इंटरनल नेयर्स। और फेरिंग्स क्या होते हैं? Common passage between Alimentary canal and respiratory tract. Alimentary canal और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का कॉमन पैसेज है, मतलब एयर और फूड दोनों इस जगह से होकर निकलते हैं। एक ही ऐसा जगह आती है हमारे पूरे सिस्टम में जहां से एयर और फूड एक साथ निकलते हैं, दैट इज कॉल्ड फेरिंग्स। ये जो पार्ट है, अगर इधर से देखो तो यहां से क्या आ रही है, एयर आ रही है। यहां से हम क्या खाते हैं, फूड खाते हैं, और दोनों इस कॉमन पाथ से होकर निकलते हैं, and this path is called pharynx. आई बात समझ में? ये कॉमन पाथ हो गया हमारा। उसके बाद पाथ सेपरेट हो जाते हैं तो फूड पाइप अलग हो जाती है और ये विंड पाइप अलग हो जाती है। फेरिंग्स के बाद हमारा आता है लेरिंग्स। लेरिंग्स को वॉइस बॉक्स भी बोलते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि लेरिंग्स में वोकल कॉर्ड्स प्रेजेंट होते हैं, इतना सा याद रख लेना। और वोकल कॉर्ड से जब एयर पास होती है तो वॉइस प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ना एप्पल की तरह, दिस इज कॉल्ड लेरिंग्स, यानी कि वॉइस बॉक्स। इससे जब एयर पास होगी तो वॉइस निकलेगी। एंड इसके बाद जो आता है वो है हमारा ट्रेकिया, यानी कि विंड पाइप। ये पाइप लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, 12 टू 15 सेंटीमीटर का ये लॉन्ग होता है और इसे हम बोलेंगे ट्रेकिया। यानी कि लेरिंग्स के बाद जब एयर निकलेगी तो वो कहां से निकलेगी, ट्रेकिया से निकलेगी। It is also called wind pipe, trachea को विंड पाइप भी बोलते हैं। It is 10 to 12 centimetre long tube, 10 से 12 सेंटीमीटर की लॉन्ग ट्यूब होती है ये। It walls are supported by 16 to 20 C shaped cartilaginous rings which prevent them to collapse when air is absent in them. मतलब देख लेते हैं इसका, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है ना हमारे पास, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है। अब it is called wind pipe. यहां अगर मैं बताऊं तो ये विंड पाइप है। अब इसमें क्या होगी, सी शेप्ड कार्टिलेजिनियस रिंग्स होगी, ऐसी इसमें रिंग्स प्रेजेंट होगी। कार्टिलेज, अच्छा एक बोन होती है, एक कार्टिलेज होती है। बोन्स क्या होती है, हार्ड होती है, बट कार्टिलेजेस आर सॉफ्ट, ठीक है। यही अंतर होता है दोनों में। बोन्स कैसी होती है, हार्ड स्ट्रक्चर होती है, बट कार्टिलेज जो होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। जैसे कि अगर मैं अपने हाथ के आपको बताऊं बोन, तो ये कभी भी बेंड नहीं होगी, बट अगर जो कान में होती है ना हमारे ईयर में, दैट इज कार्टिलेज, ये बेंड हो सकती है तो it is soft, but but हाथ में जो हड्डी होती है वो बेंड नहीं हो सकती तो इट इज हार्ड। तो कार्टिलेज और बोन्स में यही अंतर होता है कि cartilages are soft but bones are hard, ठीक है। तो इसमें कार्टिलेजिनियस रिंग्स होगी, मतलब कार्टिलेज की रिंग्स होगी इस ट्रेकिया में। अगर मैं एग्जांपल दूं तो ट्रेकिया में एयर आ रही है तब तक तो ट्रेकिया आ, क्या है, बिल्कुल सीधा है। जैसे गुब्बारा होता है ना, गुब्बारा में फुलाऊंगा तो गुब्बारा बिल्कुल फूल जाएगा, पर अगर उसमें एयर नहीं होगी तो कोलैप्स हो जाएगा। उसी तरीके से ट्रेकिया में अगर एयर नहीं होगी तो ट्रेकिया क्या हो जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा। और उस कोलैप्स से बचाने के लिए इसमें रिंग्स प्रेजेंट होती है, ऐसी सी शेप्ड कार्टिलेजिनियस रिंग्स होती है पूरे ट्रेकिया में। कितनी होती है, 16 टू 20, ठीक है, 16 टू 20 कार्टिलेजिनियस रिंग्स होती है जो कि इसे कोलैप्स होने से, इसे गिरने से बचाएँगी इन एब्सेंस ऑफ एयर। अब यहाँ से हमारी एयर पास हो गई, उसके बाद ये कहाँ जा रही है? ब्रोंकस में। ब्रोंकस को अगर एक साथ बोलें, ये दोनों ब्रोंकस हैं, ठीक है, अगर इन्हें हम एक साथ बोलें तो हम प्लूरल फॉर्म क्या बोलेंगे? ब्रोंकाई। प्लूरल फॉर्म में क्या बोलेंगे इन्हें? ब्रोंकाई बोलेंगे। तो मतलब ट्रेकिया जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, दैट इज कॉल्ड ब्रोंकाई। अब ब्रोंकाई जैसे ये ट्रेकिया था, ये सी शेप्ड कार्टिलेजिनियस रिंग्स आ गई। अब ट्रेकिया दो पार्ट में डिवाइड हो गया, ठीक है, कितने पार्ट में डिवाइड हो गया? दो पार्ट में। तो दिस पार्ट आर ब्रोंकाई, दो ब्रांचेस में डिवाइड हो गया ना। अब ये भी फर्दर अगर ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है, ब्रोंकाई भी अगर फर्दर ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है, तो these branches are called bronchioles. In branches को क्या बोलेंगे? ब्रोंक्यूल्स बोलेंगे, ठीक है। और इन ब्रोंक्यूल्स पे ऐसे सैक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, क्या होते हैं? सैक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। इन स्ट्रक्चर्स को बोलते हैं एल्वियोलाई। इन सैक लाइक स्ट्रक्चर्स को क्या बोलते हैं? एल्वियोलाई। आई बात समझ में? और ये सब कहाँ पर हो रहा है? लंग्स के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। तो अब आगे बात कर लेते हैं bronchi. Trachea is branched into two bronchi, left and right, ठीक है, दो लेफ्ट और राइट में ट्रेकिया ब्रांच्ड हो गया था, that is bronchi which enters into lungs. और वो ब्रोंकाई कहाँ जाती है? लंग्स में जाती है। अब लंग्स के बारे में बात करें, these are two light weight spongy pouches. Light weight होते हैं, स्पॉन्जी होते हैं हमारे lungs, then covered by membrane called pleura. अगर मैं बात करूँ, ये ट्रेकिया हो गया और यहाँ पर ये लंग्स आ गए, तो लंग्स की जो आउटर मेम्ब्रेन होती है, आउटर कवरिंग होती है, उसे अपन बोलते हैं प्लूरा। क्या बोलते हैं? प्लूरा बोलते हैं उसे अपन। इसके बाद एक, अ, bronchi are further branched into several, several bronchioles. मैंने बताया था अगर ब्रोंकाई भी फर्दर ब्रांच्ड हो जाते हैं, ब्रोंकाई भी अगर आगे जाके डिवाइड हो जाते हैं, तो उन्हें क्या बोलेंगे हम? ब्रोंक्यूल्स बोलेंगे। At the end of bronchioles alveoli are present. Bronchioles के एंड में क्या प्रेजेंट होते हैं? एल्वियोलाई प्रेजेंट होते हैं, वो बलून लाइक, वो सैक लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। Now final is diaphragm. Diagram पे आते हैं फिर से, डायफ्राम मैंने बताया नहीं था। ये हमारी है कैविटी, थोरेसिक कैविटी बोलते हैं, जहाँ पर हमारे लंग्स प्रेजेंट होते हैं उन्हें हम थोरेसिक कैविटी बोलते हैं, और जहाँ पर हमारा स्टमक प्रेजेंट होता है उसे हम एब्डोमिनल कैविटी बोलते हैं। तो ये थोरेसिक कैविटी है और डायफ्राम है। तो थोरेसिक कैविटी को एब्डोमिनल कैविटी से, जहाँ पर लंग्स प्रेजेंट है और मान लो यहाँ नीचे स्टमक प्रेजेंट है, तो थोरेसिक कैविटी और एब्डोमिनल कैविटी को जो सेपरेट कर रहा है that muscle is called diaphragm. उस मसल को क्या बोलेंगे? डायफ्राम बोलेंगे। तो एक डायफ्राम भी यहाँ पर मसल प्रेजेंट होती है।
अब मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग, ब्रीदिंग होती कैसे है, एक्चुअल में होता क्या है, तो इनहेलेशन की बात करें, इनहेलेशन मतलब एयर का अंदर आना, ठीक है। अगर एनवायरमेंट से आपने एयर को अंदर लिया है, आपने इनहेल करा है, that is called inhalation. When thoracic volume increases, air rushes into lungs through trachea and nostrils. मतलब जब एनवायरमेंट से आप एयर को इनहेल करेंगे, अब मैंने आपको बताया कि लंग्स जहां पर प्रेजेंट होते हैं हमारे रिब केज के अंदर, that is called thoracic cavity. वो क्या होती है, थोरेसिक कैविटी उसे बोलते हैं। तो एग्जाम्पल अगर मैं दूं कि जब मैं इनहेल करूंगा एयर को, एयर मैंने इनहेल करी, ठीक है, इनहेल करी तो ये थोरेसिक कैविटी क्या हुई, एक्सपेंड हो गई। एक्सपेंड हुई नहीं हुई, ठीक है। अगर एयर को इनहेल करेंगे तो थोरेसिक कैविटी क्या हो जाएगी, एक्सपेंड हो जाएगी। इसका मतलब इसकी वॉल्यूम क्या हो गई, इंक्रीज हो गई, इसकी कैपेसिटी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। तो एयर को अगर एनवायरमेंट से आप इनहेल कर रहे हैं तो वो कहाँ जाएगी, लंग्स में, और अल्टीमेटली थोरेसिक कैविटी जो है वो एक्सपेंड हो जाएगी, उसकी वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगी। और पाथ क्या है, जो पूरा पाथ मैंने आपको बताया, नॉस्ट्रिल्स, नेजल कैविटी, उसके बाद, अ, फेरिंग्स, लेरिंग्स, ट्रेकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स, एल्वियोलाई, तो वही पूरा पाथ था। उस पाथ के थ्रू जब एयर आपके अंदर जाएगी तो लंग्स क्या हो जाएंगे, एक्सपेंड हो जाएंगे, और उस वजह से थोरेसिक कैविटी भी, जो आपकी ये वाली कैविटी है, ये भी क्या हो जाएगी, एक्सपेंड हो जाएगी। सांस लेकर देखना चेस्ट हमारा फूल जाता है, that is called thoracic cavity, और वो इंक्रीज हो जाती है, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाती है उसकी। एक्सहेलेशन की बात करें तो क्या होगा, when air volume gets reduced and CO2 is pushed out. जब हम CO2 को रिलीज करते हैं एनवायरनमेंट में, एयर को इनहेल तो कर लिया था ना हमने, O2 को ले लिया था, अब CO2 को जब रिलीज करेंगे तो अभी थोरेसिक कैविटी हमारी क्या है, वॉल्यूम इंक्रीज्ड है, पर अगर मैं एयर को एक्सहेल कर दूंगा तो थोरेसिक कैविटी डिक्रीज हो गई, थोरेसिक कैविटी की वॉल्यूम कैसी हो गई, रिड्यूस्ड हो गई, कम हो गई। तो ये हो रहा है, जब CO2 को हम पुश आउट कर देंगे, CO2 को एयर, अ, CO2 को एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में रिलीज कर देंगे तो थोरेसिक कैविटी की वॉल्यूम क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, वो थोरेसिक कैविटी कम हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद वही सेम पैसेज से वो वापस से अब CO2 हमारा बाहर निकल जाएगा। ए, ये डायग्राम है, इसे देख सकते हैं। एयर जब आप, अ, अंदर इनहेल कर रहे हैं तो ये थोरेसिक कैविटी की वॉल्यूम कैसी है, ज्यादा है, बट आप जब एक्सहेल कर रहे हैं तो ये थोरेसिक कैविटी की वॉल्यूम कैसी है, कम है। दोनों में डिफरेंस दिख रहा है ना। अ, इसमें थोरेसिक कैविटी एक्सपेंडेड है बट इसमें एक्सपेंडेड नहीं है, इसमें क्या है, श्रंक है थोड़ी सी। तो that is, uh, the mechanism of breathing, ठीक है। अब एक चीज और है, जब एयर को आप इनहेल करेंगे ना तो वो डायफ्राम जो होता है ना वो डोम शेप का होता है। कैसे शेप का होता है, डोम शेप का। तो कैसा हो जाएगा, जब इनहेल करेंगे तो थोरेसिक कैविटी की वॉल्यूम बढ़ रही है और बढ़ने की वजह से वो ज्यादा जगह घेर रही है। अगर ज्यादा जगह घेरेगी तो क्या होगा, ये जो डायफ्राम है ये अगर डोम शेप है ना तो ये कैसा हो जाएगा, फ्लैट हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, बिल्कुल फ्लैट। तो यहाँ पर तो डोम शेप था बट फ्लैट हो जाता है। पर जब आप वापस से एयर को क्या कर देंगे, एक्सहेल कर देंगे, रिलीज आउट कर देंगे एनवायरमेंट में, तो वो जो फ्लैट हो गया था ना, तो अब वापस से वो क्या हो गई, श्रंक हो गई कैविटी। तो उस वजह से क्या होगा, ये डायफ्राम जो फ्लैट हो गया था ना वो वापस से कैसा हो जाएगा, डोम शेप हो जाएगा, रिलैक्स हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद आता है mechanism of gaseous exchange. Gas अंदर से बाहर एक्सचेंज हो कैसे रही है, मतलब चलो एल्वियोलाई तक तो वो आ गई, पर एल्वियोलाई में आने के बाद ऐसा क्या हो रहा है कि वो हमारे जाकर ब्लड में मिल रही है। ठीक है, तो when air enter into the lungs through nostrils, trachea, bronchi, मतलब वही पूरा पाथ बता रखा है लंग्स में कैसे air I, nostrils, trachea, bronchi, it enters into the bronchioles, वही पूरा पाथ है यहाँ पर, ब्रोंकियोल्स, ब्रोंकियोल से कहा गया एल्वियोलाई, ये तो पूरा पाथ हो गया जो हमने प्रीवियसली डिस्कस करा। उसके बाद at this place oxygen from air diffuses into blood and reaches all the cells. सीधा सीधा मतलब है कि जो एयर हमने ली ना, उस एयर में से ऑक्सीजन जो है ना वो हमारी ब्लड में चला जाता है। वो ऑक्सीजन कहाँ चला जाता है, हमारे ब्लड में चला जाता है और ब्लड से पूरी बॉडी में जाता है। कैसे जा रहा है वो अभी देखते हैं। This oxygen now diffuses into the cell and utilized for oxidation of food. अब वो ब्लड ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में लेकर जा रहा है, पूरी बॉडी में ब्लड प्रेजेंट होता है, सर्कुलेट होता रहता है, ठीक है, तो वो ब्लड पूरी बॉडी में ऑक्सीजन को लेकर जाएगा और अल्टीमेटली वो ऑक्सीजन भी ब्लड से भी कहाँ चला जाएगा, बॉडी के हर एक सेल में चला जाएगा। ठीक है, for the production of food energy. देख लो क्या हो रहा है, ये O2 आया, O2 आके ब्लड में मिल गया, O2 आके कहाँ मिल गया, ब्लड में। ये एल्वियोलाई है, ब्लू वाला स्ट्रक्चर एल्वियोलाई है और ये हमारी ब्लड कैपिलरी है, मतलब एक ट्यूब है जिसमें ब्लड फ्लो हो रहा है। तो O2 आया, O2 आकर कहाँ मिल गया, ब्लड में मिल गया। और, अ, ये ब्लड में आकर मिल गया ना, ये किस प्रोसेस से मिला, डिफ्यूजन से। किससे मिला, डिफ्यूजन। ठीक है, तो ऑक्सीजन जब ब्लड में जा रहा है एल्वियोलाई से, तो that process is called diffusion. और वापस से उसी प्रोसेस से क्या होगा, CO2 भी बाहर आ जाएगा। Now next is final topic, control of respiration and cellular respiration. अब रेस्पिरेशन को कंट्रोल कौन करता है भाई, हमारी बॉडी में इतना सब हो रहा है, गैसेस एक्सचेंज हो रहा है, then, uh, food भी बन रहा है, सब कुछ हो रहा है, और उसके बाद एनर्जी भी हमें मिल रही है, तो उसे कंट्रोल कौन करेगा? तो कंट्रोल सेंटर कौन होता है, रेस्पिरेटरी सेंटर कौन होता है? ब्रेन में एक जगह होती है, ब्रेन में एक पार्ट होता है, that is called medulla oblongata.
ब्रेन में एक पार्ट होता है हमारे, उस पार्ट को हम बोलते हैं मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। तो पूरा रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस है ना, वो कौन कंट्रोल करता है? मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कंट्रोल करता है। आई बात समझ में? ठीक है, आगे बात करते हैं। सेल्यूलर रेस्पिरेशन कुछ भी नहीं है, शुरू में मैंने आपको बताया था ना कि सेल्स में जाकर ग्लूकोज का भी ब्रेकडाउन हो रहा है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। ये चीज मैंने आपको शुरुआत में ही बता दी थी पार्ट वन में ही कि जब आ, जो ग्लूकोज है वो हमारी सेल्स में चला जाएगा, जो फूड है वो हमारी सेल्स में चला जाएगा, और सेल्स में जाने के बाद जब उसका भी ब्रेकडाउन होगा, मैंने एक चीज बताई थी, ग्लूकोज का भी ब्रेकडाउन होता है। क्या होता है? अभी तक तो हमने देखा था कि ग्लूकोज सबसे सिंपल फॉर्म है, पर मैंने बताया कि जब आपको एनर्जी चाहिए तो ग्लूकोज भी हमारी सेल्स के अंदर जाकर टूटता है, उसका भी ब्रेकडाउन होता है। तो जब किसकी प्रेजेंस में ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होगा? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, O2 की प्रेजेंस में, और फाइनली हमें क्या मिलेगी? एनर्जी। किसकी फॉर्म में? एटीपी की फॉर्म में। फाइनली एनर्जी मिलेगी ना, तो that process is called cellular respiration. मतलब हमारे सेल्स में ग्लूकोज गया, जाने के बाद उसका ब्रेकडाउन हुआ और अल्टीमेटली हमें क्या मिली? एनर्जी। तो ये तीन चीजें क्या दे रखी है, तो ये ग्लूकोज के ब्रेकडाउन से लेकर एनर्जी मिलने तक तीन स्टेप्स होते हैं हमारे सेल्स के अंदर, ग्लाइकोलाइसिस, क्रेब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ब्रैकेट में इसे ईटीएस लिख सकते हो शॉर्ट फॉर्म में। तो ये तीन प्रोसेस होते हैं, हायर क्लासेस में आते हैं, डिस्कस करने की कोई भी नीड नहीं है, बस याद रख लेना कि सेल्यूलर रेस्पिरेशन में तीन प्रोसेस होते हैं और फाइनली ग्लूकोज से हमें एनर्जी मिलती है इन तीन स्टेप्स के कंप्लीट होने के बाद। तो ये हमारा रेस्पिरेशन चैप्टर खत्म हो गया है। इसके बाद नया चैप्टर जल्दी से लेकर आ जाएंगे, कोई भी डाउट हो तो कमेंट्स में पूछ लेना। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.